अवनी खिड़की से बाहर फैले बादलों को देखकर बड़ी खुश हो रही थी। हो तो आ गए आप सब मेरी इस कहानी में? मगर एक राज बताऊं, कहानी के आखिर में एक मौत होगी, मेरी ही। <laughs> ये कहानी शुरू हुई थी आज से पांच साल पहले, जब मैं भी ऐसे ही आसमान में उड़ना चाहती थी, मगर किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। मेरे पंख काट दिए गए। बहुत टॉर्चर करता था वो, पर फिर मेरी जिंदगी बदली भी। मगर अब मैं जमीन पर पांव रखने के लिए तरसती हूँ, तरसती हूँ एक आम लड़की की तरह जीने के लिए। सोचती हूँ टॉर्चर ये था या पहले वाला। सोचते सोचते अपनी खिड़की के बाहर उड़ रहे बादलों में खो जाती है। उसकी आंखों से आंसू छलक रहे थे और वह आंखें मूंद लेती है। अवनी बिस्तर में सो रही थी, तभी दरवाजे पर नौकर चाय लेकर आता है।
बेबी आपकी चाय।
अवनी देखे बिना ही हाथ झटक कर उसकी चाय गिरा देती है। माँ, मैंने कितनी बार कहा है कि मैं बेड टी नहीं बेड कॉफी पीती हूँ। ओनली कॉफी माँ।
सॉरी बेबी, वो राज बाबा चाय पीते हैं ना, तो मैं हर बार गलती कर देता हूँ।
एक तो तुम्हारी इस राज बाबा ने ना मेरा जीना हराम कर रखा है। अवनी फ्रेश होकर नीचे आती है और ब्रेकफास्ट टेबल पर बैठकर ही एक बंद कमरे की ओर घूरती जाती है। उसने बड़ा चाकू हाथ में लिया हुआ था। जब से मेरी जिंदगी में आया है, इस राज के बच्चे ने मुझे टॉर्चर कर रखा है। और दरवाजे से एक जवान लड़का बाहर अंगड़ाई तोड़ता हुआ आता है। उसे देखते ही अपनी गुस्से में उसकी ओर चाकू लेकर भागती है और सीधे उस पर हमला करती है।
आ!
अवनी का हमला चूक जाता है और वह घर में दौड़ने लगता है।
माँ देखो ना, दीदी मुझे जान से मारने की कोशिश कर रही है।
क्या अवनी, तू भी सुबह पहले शुरू हो गई? आज तो इस छुचुंदर को मैं नहीं छोड़ूंगी।
क्या बिगाड़ा यार दीदी मैंने तुम्हारा?
सब कुछ तो तूने ही बिगाड़ा है। पहले घर में सिर्फ मैं थी, फिर तू पैदा हुआ, मेरे माँ बाबा कमरा सब पर कब्जा कर लिया। अब घर में जो बनेगा वो राज बाबा की पसंद से बनेगा। हाँ, बेड कॉफी नहीं बेड टी आएगी। इस बेबी की तरफ तो कोई ध्यान ही नहीं देता। माँ, हो गई इसकी नौटंकी शुरू। ओले मेरी राजू बेटा, आजा आजा मम्मा पास आजा। और अवनी और राज दोनों अवनी से गले लगते हैं। कितनी प्यारी फैमिली है। भाई बहन की नोकझोंक तो परिवार का सबसे बेस्ट मोमेंट होता है। आप में से सभी अपने भाई या बहन से लड़ते होंगे, तो अभी कमेंट बॉक्स में जाकर हमें अपना यादगार किस्सा लिखकर हमारे साथ शेयर करें।
माँ, मैं ऑफ़िस के लिए निकल रही हूँ। Okay, bye, love you. अच्छा ठीक है, पर तेरी राजा बाबू को भी साथ लेती जाना, इसे भी काम है, छोड़ देना। अवनी ये सुनकर चिढ़कर मुँह बनाती है, राज भी बड़बड़ाता हुआ अपना बैग उठाने जाता है।
दीदी का बस चले तो मुझे हमेशा के लिए अनाथालय में छोड़ा है। हाँ।
और राज जैसे ही अपना बैग उठाता है, उसमें उसे ढेर सारे पैसे रखे नज़र आते हैं। वो आश्चर्य से मुड़कर देखता है तो अपनी उसकी ओर मुस्कुराकर इशारा करती है। माँ को मत पता चलने देना, ये पैसे तेरे घूमने के लिए हैं, जाकर ऐश कर। और दोनों भाई बहन हँसते हुए दरवाजे से बाहर निकलते हैं।
यार दीदी, तू जब इतना प्यार करती है तो मुझे फिर तंग क्यों करती है हरदम इतना?
थोड़ी दूर चलते हुए अचानक से कुछ मनचले लड़के उनके पीछे चलने लगते हैं।
दीदी तू कहे तो इन्हें फोड़ दूँ मैं? अरे छोटू बाबा को गुस्सा आ गया। अले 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 अले।
और अविनाश राज के सर पर एक टपली जमा देता है। तुम तुम फिर आ गए परेशान करने? एक बार में समझ नहीं आता क्या कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती? अविनाश अवनी के चेहरे पर ज़ोर से फूंक मारता है
पर हम तो करते हैं ना स्वीटी।
और वह राज के हाथ में पैसे थमाकर उसका माथा चूमता है।
जा छोटे, टैक्सी से चले जाना, क्योंकि तेरी दीदी तो अब हमारे साथ चलेगी।
अविनाश की बात सुनकर पीछे खड़े उसके पंटर दोस्त हंसने लग जाते हैं। ओह, मैं चलूँगी तुम्हारे साथ, my foot. Foot सुनते ही अविनाश अवनी को टांगों से थामकर कंधे पर उठाता है। तभी वहाँ एक ब्लैक कलर की लंबी मर्सिडीज आती है और अविनाश अवनी को उसमें बिठा देता है।
ए गुंडे, छोड़ दे मेरी दीदी को।
चिल छोटे, इस पागल का रोज का काम है, इसमें इतना दम नहीं कि मेरा कुछ गलत करे। तू आराम से जा और किसी को ये सब बताकर परेशान मत करना। I know how to deal with this.
<laughs> Deal तो बहुत अच्छी है ये।
अविनाश गाड़ी शुरू कर चला जाता है। You bad boy, मेरे भाई के सामने तो तुमने आज लिमिट पार कर दी है। तुम होंगी रिच एंड स्मार्ट, पर मैं भी कुछ कम नहीं हूँ। अवनी गुस्से से अविनाश पर हाथ उठाती है कि तभी अविनाश उसका हाथ चूमता है और दोनों एक साथ हंसने लगते हैं। आज वाला नाटक तो बहुत ही अच्छा था, बेचारा राज भी ना।
और तुम तुम डरी या नहीं?
तभी अवनी अविनाश को अपने पास खींचकर उसका गाल चूमती है। I love bad boy honey. Avinash गाड़ी रोकता है और अवनी को गाड़ी से बाहर धकेल देता है।
बस इतना ही बहुत है। मेरी गर्लफ्रेंड बनने की कोशिश फिर दोबारा मत करना। Now get lost.
आखिर था क्या ये रिश्ता? कौन था अविनाश अवनी का? बताइए बताइए, कमेंट में बताइए, अनुमान रुकने नहीं चाहिए।
अविनाश, तुम मुझे तंग करते हो, एक नंबर के बदमाश हो, लेकिन फिर भी मैं तुम्ही को चाहती हूँ। अविनाश के दोस्त अब गाड़ी में बैठ जाते हैं।
यार अविनाश, तू तो बस छेड़ता था ना इस अवनी को, फिर ये लड़की उठाना ये सब क्या है? भाई तेरे मन में कुछ चल रहा है क्या अवनी के लिए? जाओ जाओ, अपना दिमाग ना लगाओ। कहाँ मेरी हैसियत और कहाँ वो अवनी, मामूली मैनेजर की बेटी है। बस जब तक दिल बहला है बहला रहा हूं। <laughs> सही है भाई, सही जा रहा है। मेरा भाई तो हीरो है हीरो, इसके लिए तो हीरोइन ही आएगी कोई।
तभी अविनाश को पेड़ के पास एक लड़की की परछाई नजर आती है और उसे देखकर वह तुरंत ही गाड़ी रोक देता है।
क्या हुआ भाई, क्या दिख गया अब तुझे? नहीं कुछ नहीं।
अवनी ऑफिस जाती है। बार बार वह अविनाश को याद कर मुस्कुरा रही थी। अवनी अपनी गाड़ी के पास जाती है कि तभी अचानक से उसके ऊपर पानी का फव्वारा आता है। अवनी पूरी तरह भीग गई थी। ये किसकी बदतमीजी है?
मेरी है मैडम। वो क्या है ना, मेरा आप पर दिल आ गया है और मुझे अब तुमको तंग करने में बहुत मजा आता है।
अवनी घबराकर तुरंत चली जाती है।
हाय, तेरी सदा पर तो मैं मर जावा।
अब से ये सिलसिला रोज शुरू हो गया था। अविनाश कभी अवनी को गाड़ी का टायर पंचर कर देता तो कभी उसका रास्ता रोकता। धीरे धीरे अवनी को इस चीज की आदत लग गई थी और अब से उसकी निगाहें खुद ही अविनाश को ढूंढने लगी थी। एक दिन जब अविनाश नहीं आया तो अवनी देखिए बेचैन हो जाती है। अवनी इधर उधर देख ही रही थी कि तभी अविनाश उसकी गाड़ी के ऊपर आकर बैठ जाता है।
हाँ? हाँ? क्या मुझे ही ढूंढ रही हैं आप?
अवनी उसे देखकर मुस्कुराती है। तभी एक बड़ी मर्सिडीज आकर रुकती है और उसमें से ड्राइवर आकर निकलता है।
सर आपने कार मंगाई थी।
ओह माय गॉड, कार शार है तुम्हारे पास? मुझे तो लगा था कि तुम कोई लुखी और मवाली हो।
<laughs> वो क्या है ना मैडम, हमें शो ऑफ की आदत नहीं है, तो आपको लिफ्ट चाहिए?
जी नहीं, हमें नहीं चाहिए, हम चले अब घर। और अवनी इतराती हुई घर चली जाती है। अब अवनी का दिल अविनाश पर आने लगा था, पर अविनाश का क्या?
<laughs> दिल बहलाने के लिए काफी सही चीज है तुम अवनी।
अवनी जब ऑफिस में जा रही थी तो उसे लगा जैसे कोई उसे छुप के देख रहा हो और वह मुड़कर देखती है तो दूर एक काली गाड़ी खड़ी थी। <laughs> तो तुम आ ही गए ना अविनाश, तुमसे भी मेरे बिना रहा नहीं जाता ना। अवनी ऑफिस के बाद बाहर आती है तो उसे उसकी गाड़ी पर एक गुलाब का फूल और छोटी सी चॉकलेट रखी होती है। रोज की तरह अवनी ऑफिस से निकल रही थी कि तब वह अपनी गाड़ी को देखकर चौंक उठती है। अविनाश ने उसकी पूरी गाड़ी को चॉकलेट से सजा रखा था। नहीं अविनाश, इतना चीप गिफ्ट कभी नहीं देगा, पता नहीं किस मनचले की हरकत होगी। और अवनी उसे उठाकर फेंक कर चली जाती है। तभी वहां एक लड़का आता है और सड़क पर पड़ी उन चीजों को उठाता है। उसकी आंखों से आंसू छलक उठे थे।
शायद अवनी को कोई दूसरी चॉकलेट पसंद होगी, अगली बार थोड़ी महंगी दूंगा, वो भी काफी सारी।
और अर्णव अपने छोटे से घर में आता है, एकदम सिंपल सा लड़का जिसका घर भी ऐसा कि चार लोग जितना ही स्पेस मुश्किल से हो। अर्णव अपने कमरे में जाता है और बेचारे की आंखें नम थी। वह सामने रखा एक गुल्लक उठाता है जिस पर लिखा था अवनी, और वह उस गुल्लक को तोड़ देता है जिसमें ढेर सारे चिल्लड़ पैसे थे।
शायद इन पैसों में से अवनी के लिए कुछ अच्छा सा गिफ्ट ले सकता हूँ।
और वह एक बंद कमरे का दरवाजा खोलता है जिसमें लाल लाइट जल रही थी। लाल लाइट के अंदर अवनी की अनगिनत तस्वीरें नजर आ रही थी जो अर्णव ने चुपके से ली होंगी।
अवनी मेरे पास पैसे तो नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें बहुत प्यार दूंगा।
और अर्णव अवनी की तस्वीर को सहलाते हुए वहीं सो जाता है। अवनी के मन को अविनाश भाग गया था। वहीं अविनाश क्या चाहता था ये तो कोई भी नहीं जानता था। इन दो पैसे वालों के बीच कोई कुचला जा रहा था तो वो था अर्णव का गरीब प्यार। दोस्तों, क्या आपके साथ या आपके किसी दोस्त के साथ भी ऐसा हुआ था क्या जिसने अपना प्यार गरीबी के कारण खो दिया हो? अगले दिन अवनी अपने घर का दरवाजा खोलती है तो सामने एक बहुत बड़ा गुलदस्ता रखा रहता है। अवनी उसे देखकर बड़ी ही खुश होती है। मैं जानती थी आखिर तुम भी कब तक मुझसे मुंह फेर कर रहोगे अविनाश। उसमें एक लेटर रखा था जो लाल रंग के अक्षरों से सजा था।
ये ना सोचना कि ये बस स्याही है, इसमें लिखा एक एक शब्द मेरे दिल से रगों तक बह रहे खून से लिखा है, जो जितनी बार धड़कता है तो कहता है अवनी अवनी अवनी।
अवनी मुस्कुरा रही थी।
आज मैं तुमसे अपने दिल की बात जरूर कहूंगा, मगर उसके लिए तुम्हें इस पते पर आना होगा, वो भी लाल कपड़ों में।
अवनी ये जान बहुत खुश होती है। अचानक राज आकर अवनी से लेटर छीन लेता है। नलायक, इधर दे इसे, इधर ला।
किसका लेटर आया दीदी को? कहीं जीजू का तो नहीं, खाली मर्सिडीज वाले। वैसे मुझे वो पसंद तो नहीं है, मगर अगर तू मुझे महंगे गिफ्ट्स देगी तो मैं कोऑपरेट कर लूंगा, वरना तो माँ दीदी के पास। <laughs>
तभी अवनी तुरंत उसके मुंह से पैसे, उसके मुंह में पैसे ठूस देती है। ले निकल पैसे, नाक ही बन रखा है तू तो मेरी जिंदगी का।
क्या यार दीदी, इतने सारे पैसे लेकर कब्र में जाएगी क्या?
तुझ जैसे को तो मैं अपनी कब्र के पास भी ना आने दूं। राज हंसता हुआ वहां से बाहर जाता है कि तभी अविनाश उसकी गर्दन दबोच लेता है।
आह, दर्द हो रहा है मुझे भाई। बोल जीजू, भाई नहीं हूं मैं किसी का, तो बोल मुझे जीजू।
राज घबराकर भाग जाता है।
<laughs> डर गया साला। हाँ, अरे साला ही तो हुआ, ये तो जोक हो गया। <laughs>
तभी एक जगह अविनाश का दोस्त उसके पास जाकर कहता है,
भाई जैसा तूने कहा था मैंने वैसा ही करा, उसने वो खत ले लिया। ठीक है, अब तो जो करेगी अब नहीं करेगी, बस इंतजार रहेगा मुझे शाम होने का।
अवनी शाम को तैयार होकर अविनाश के दिए पते पर पहुंचती है, जहां चारों और एकदम अंधेरा था। वह अंदर घुसती है, मगर आगे की कहानी तो देखने के लिए आपको अभी हमारे परिवार में और घुसना होगा। और तब तक बताइए आखिर क्या होगा उस अवनी के साथ? कौन कर रहा है उस गुप्त अंधेरे में अवनी का इंतजार? अवनी लाल कपड़ों में उस जगह पहुंचती है जहां चारों ओर खूब अंधेरा था। अविनाश, अब बस भी करो, ऐसा सरप्राइज मुझे थोड़ा डरा देते हैं। और अवनी थोड़ा अंदर चलती है, तभी अचानक से उस जगह एक अजीब सी हलचल होती है और चारों ओर रोशनी जलती है। अवनी देखती है कि वहां किसी की मौत हो रखी थी और सब लोग सफेद कपड़ों में बैठकर रो रहे थे। वहां अचानक से अवनी को लाल कपड़ों में देख सब उसे घूर कर देखते हैं। अवनी ये देख घबरा जाती है।
वो बाबा लाइट चली गई थी, अभी मैं ठीक करके आया हूँ। अरे ये बदतमीज लड़की कौन है, ऐसे दुख के अवसर पर रंगीन कपड़े पहनकर आई है।
और सब लोग अवनी को वहां से धक्के मारकर बाहर निकाल देते हैं। अवनी सड़क पर पड़ी रो रही थी, तभी वहां से अविनाश की गाड़ी जाती है और वह अवनी को देख हंसता है।
अरे रे वो देखो, मेरे प्यार में अवनी तो जमीन पर पड़ी है। <laughs> अरे इतना भी नहीं गिरते हैं प्यार में अवनी, चलो खड़ी हो जाओ।
और अविनाश हंसता हुआ वहां से चला जाता है। अवनी अविनाश को बस घूर कर ही देखे जा रही थी। तभी दूर खड़े अर्णव को अवनी को यूं तकलीफ में देखकर बड़ी तकलीफ होती है।
तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें कहीं लगी तो नहीं?
जैसे ही अर्णव अवनी को छूता हुआ उसे उठाने लगता है, अवनी उल्टा उसे ही धकेल देती है और अर्णव के सिर पर चोट लग जाती है।
आह माँ,
मगर अवनी एक बार भी पलटकर अर्णव की ओर नहीं देखती। सड़क पर लड़की देखी नहीं कि तुरंत आ जाते हैं फायदा उठाने। और अविनाश, तुम्हें तो एक दिन मैं हासिल करके ही रहूंगी। अवनी वहां से चिढ़कर चली जाती है। अर्णव वहीं बैठकर रो रहा था।
मेरी क्या गलती अवनी, अगर मेरे इस लाल खून में गरीबी के छींटे हैं तो मैं कहां से लाऊं बड़ी गाड़ी, बड़े तोहफे, जो तुम मेरी ओर देख सको। मगर एक दिन तुम जरूर देखोगी मेरी ओर, जरूर।
बेचारा अर्णव रोता हुआ वहां से चला जाता है। तीन दिशाओं में जा रहे इन तीन लोगों को नियति कहाँ मिलाएगी ये कोई भी नहीं जानता था। अवनी जो अविनाश के प्यार में पागल थी, वहीं अविनाश जो बस अपने मजे के लिए हर किसी को बस खिलौना ही समझ रहा था, वहीं अर्णव जो अवनी से सच्चा प्रेम करता था, मगर तीनों का मिलन असंभव सा था। अर्णव अपने घर लौटता है और अपनी माँ की तस्वीर के सामने खड़ा होकर अपने खून के हाथ उसकी तस्वीर पर लगाता है।
माँ तो चाहती थी ना कि अपनी जैसी लड़की इस घर में तेरी बहू बनकर आए, तो एक दिन मैं ऐसा जरूर करके दिखाऊंगा माँ, और तब तेरी तस्वीर के आगे मैं नहीं अवनी दिया जलाएगी।
उधर अवनी अपने बाबा के पास जाती है। डैड, मुझे शादी करनी है। ये सुनते ही राज हंस देता है।
<laughs> इस बुढ़ापे में शादी करके कहाँ जाएगी दीदी? इधर ही घर में पड़ी रहे, कम से कम तेरी सैलरी से मेरी तो ऐश होगी।
अवनी राज की बचकानी बातों से और अधिक चिढ़ती है। राज के बच्चे, एक बार अगर उससे शादी हो गई ना, तब तो फिर इतना पैसा मिल जाएगा कि तुझे बस ऐश ही ऐश करनी होगी। ये सुनते ही अवनी के डैड निरंजन अवनी के जोरदार तमाचा लगा देते हैं।
तो तू क्या पैसों की वजह से शादी करना चाहती है अवनी?
बेटा, तुझे ये हमने तो नहीं सिखाया है किस ट्रैक पर जा रही है तू। आज उस अविनाश की वजह से मेरे मॉम डैड तक मुझे इतनी गलत नजर से देख रहे हैं। और अवनी रोते हुए कमरे में चली जाती है। कुछ दिन में निरंजन उसके पास आता है।
अवनी मेरी बिटिया नाराज हो गई क्या डैड की बात से?
हाँ, हो गई नाराज। आप लोगों ने मेरी बात सुने बिना ही मुझे कितना भला बुरा कहा। कि मैं आपको लालची लगती हूँ?
ना मेरी परी बिटिया, तू तो मेरी बेटी नहीं बेटा है। तुझसे तो जो शादी करेगा वो खुद ही चैन पाएगा। चल मुझे बता क्या बात है।
डैड, मुझे किसी से प्यार है और मैं उसी से शादी करना चाहती हूँ।
कौन है वो?
अविनाश।
अविनाश? कौन अविनाश?
डैड, सुजीत रॉय का बेटा अविनाश रॉय, जो बड़ी कंपनियों के मालिक हैं। ये नाम सुनते ही निरंजन कांप जाता है।
क्या सुजीत राय का बेटा? मगर वो तो एक नंबर का बदमाश और आवारा है।
नहीं डैड, प्लीज आप मेरी खातिर उनके घर रिश्ता भेजिए ना। मैं जानती हूँ अविनाश कभी मना नहीं करेगा। एक बेटी की जिद के आगे बाप हार मानकर खुद ही अपनी बेटी का रिश्ता लेकर अविनाश की बिल्डिंग के बाहर जाता है, जहां पहले से ही काफी लोग लाइन में लगकर इंतजार कर रहे थे।
मुझे अंदर जाने दें। काम क्या है? रिश्ता लेकर आया हूँ। अरे भाई, यहाँ किसी पंडित वंडित की जरूरत नहीं है, जाओ कहीं और जाकर अपनी दुकान लगा।
और गार्ड निरंजन को धकेल देता है। ये देख निरंजन को क्रोध आ जाता है और वह जबरदस्ती घर के अंदर घुसने लगता है। तभी वह देखता है कि अविनाश का बाप सुजीत सामने सोफे पर बैठा होता है।
ये कौन बदतमीज अंदर घुसा जा रहा है? सर, मैं निरंजन सिंह हूँ। मैं आपके यहाँ अपनी बेटी का रिश्ता लेकर आया हूँ।
ये सुनते ही सुजीत की तो हंसी ही फूट पड़ती है।
एक मिनट, रिश्ता मगर किसके लिए? सर, बेशक आपके बेटे के लिए ही लाऊंगा ना, और यहाँ कौन है? हाँ? अरे हम भी हैं कतार में, लाओ तस्वीर दिखाओ। अगर पसंद आ गई तो तुम्हारी बेटी को तो हम ही अपनाकर अविनाश की सौतेली माँ भी तो बना सकते हैं। <laughs> दोनों ही केस में आएगी तो इसी घर में।
ये सुनते ही निरंजन का खून आग की तरह खौल जाता है।
सर, ये आप कैसी बदतमीजी कर रहे हैं?
उधर अपनी कमरे में बेचैन सी होकर इधर उधर चक्कर लगा रही थी कि तभी उसने अपने पीछे खड़ा अविनाश नजर आता है, जो जोर से उसके बाल खींचता है। आह अविनाश, बस भी करो, थकते नहीं हो क्या तुम मुझे तंग करते हुए? अरे डैड गए हैं ना रिश्ते की बात करने, इतने भी क्यों बेचैन हो रहे हो तुम?
और अवनी के ख्यालों से निकला अविनाश ओझल हो जाता है। ये देख अवनी शर्मा जाती है।
चिल्ला मत निरंजन, तू अपनी औकात जानता भी है क्या? सिंह लोग राय खानदान की बराबरी करने लगे हैं। गार्ड्स, इस भिखारी को अंदर किसने आने दिया? अरे जाता हूँ, ये तो मेरी पागल बेटी ने ही जिद की थी, तब मैं इस घमंडी आदमी के सामने आया, वरना मेरी बेटी तो क्या, मैं उसकी परछाई भी इस घर में नहीं पड़ने दूंगा। हाँ।
निरंजन अपनी बेइज्जती करवाकर वहां से चला जाता है। सुजीत का भी दिमाग खराब हो गया था।
अविनाश कैसे नालायक काम कर रहा है तू? तुझे कोई हमारे बराबर की लड़की नहीं मिली थी क्या?
अविनाश अपने पिता से बहुत डरता था। वह नजर झुका लेता है।
I am sorry dad, I will handle this.
Avinash घर से बाहर निकल रहा था, तभी उसे देखते ही सब लोग हंसते हैं।
<laughs> अगर इसी की बेटी से शादी करनी थी तो हमारी बेटी में क्या कमी थी? आखिर इससे तो ज्यादा ही पैसे हैं हमारे पास। अरे भाई, दिल आया गरीब पर तो अमीर क्या चीज है। <laughs> या फिर कहीं राय जी के बेटे ने तो कोई मुंह तो काला नहीं कर।
अविनाश जैसे जैसे आगे चल रहा था उसे ऐसे ही ताने मिलते जा रहे थे। तभी वह पलट कर देखता है तो उसके बाप सुजीत का चेहरा पूरा उतरा हुआ था।
अवनी, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं।
निरंजन अपने घर के बाहर गाड़ी रोककर लौटता है। तभी अवनी उसे खिड़की में से देखती है और सीढ़ियों में से ही अपने पिता को आता देखती है। बस कुछ देर में डैड मेरे लिए खुशखबरी लेकर आएंगे और फिर मैं और अविनाश। <laughs> I am so happy. तभी अवनी को अविनाश फिर से नजर आता है। <laughs> रहा नहीं जा रहा ना तुमसे, तुम फिर आ गए ना?
ना, नहीं रहा जा रहा।
अच्छा जी, मगर थोड़ा इंतजार तो करना ही होगा ना अविनाश बाबू। डैड अभी बस तुम्हारे घर से खुशखबरी लेकर ही लौटे हैं। एक बार वो मॉम से डिस्कस कर लें, फिर वो मुझे भी बताएंगे और मैं तुम्हें बताऊंगी। अविनाश मुस्कुराता हुआ अवनी के करीब आता है और उसके कांधों को जकड़ता है। ये देख अवनी आहें भरती है। तभी अविनाश अवनी की गर्दन को चूमता है। अविनाश, नहीं, अभी नहीं, अभी शादी में वक्त है ना।
शादी में वक्त है तो क्या हुआ, पर हम सुहागरात तो अभी मना सकते हैं ना।
हट, तुम तो ख्यालों में भी तंग करना नहीं छोड़ोगी मुझे। अवनी मस्त होकर झूम रही थी कि तभी अविनाश पीछे से आकर उसके बाल जोर से खींचकर उसे अपनी ओर घुमाता है। अवनी को असल में बहुत दर्द हो रहा था। वह अविनाश को थप्पड़ भी लगाती है, मगर अविनाश उसके बाल नहीं छोड़ता। अविनाश छोड़ो मुझे, अब मुझे सचमुच दर्द हो रहा है यार। मगर अविनाश और जोर से उसके बाल खींचता है। आह आह आह। तभी अवनी दर्द में बिलखती हुई अविनाश के हाथ पर दांत से जोर से काटती है, इतना जोर से कि अविनाश को खून आने लगता है। ये देख अवनी चौंक कर दूर हटती है।
खून? यानी कि तुम ख्याल नहीं, सच में हो अविनाश?
हाँ मैं सच में हूँ, और एक बात अपने इस भेजे में घुसा लो कि तुम ख्वाब और हकीकत दोनों में ही मुझे हासिल नहीं कर सकोगी।
अवनी सदमे में थी कि अचानक निरंजन वहां आ जाता है और अविनाश को अवनी के कमरे में देखकर उसके थप्पड़ लगा देता है।
मेरी बेटी के कमरे में घुसते हुए तुझे शर्म नहीं आई नीच? क्या यही तेरे बिगड़ल बाप ने सिखाया है तुझे?
अपने बाप के बारे में सुनते ही अविनाश को भी गुस्सा आ जाता है और वो निरंजन का हाथ पकड़ लेता है।
इससे शादी करना चाहती थी ना तू अपनी, जिसके बाप ने आज मुझे इतना जलील किया कि मेरा घर लौटना मुश्किल हो गया था। जलील तो मेरे डैड हुए हैं तुम सबकी वजह से। शादी करनी थी ना अपनी तुम्हें, शादी होगी और मुझसे ही होगी। कोई रोक कर दिखा सके तो रोक कर दिखा देना।
अंजना और निरंजन एकदम डर गए थे।
मगर ये याद रखना, शादी मुझसे होगी मगर पत्नी तू मेरी ना होगी। प्यार तुझे मुझसे होगा मगर बदले में मुझसे प्यार नहीं मिलेगा। तू बहू और पत्नी जैसे शब्द सुनने के लिए तड़प जाएगी अपनी। बोल, चाहती है अब भी ऐसी शादी?
अवनी के मन में पल रहा सारा प्यार का भूत अब गायब हो गया था और तभी वह अपने लाचार माँ बाप का चेहरा देखती है। उसे देख वह अविनाश के आगे हाथ जोड़ती है। हो गई शादी, ले लिए फेरे, अब तुम जाओ यहाँ से, प्लीज चले जाओ। अविनाश भड़क कर चला तो गया था, सारा माहौल शांत हो चुका था। निरंजन और अंजना भी अपने कमरे में चले गए थे, मगर शांति तो हर तूफान से पहले भी होती है। उस रात भी खिड़की के बाहर एक भयंकर तूफान आया था। दूर किसी अंधेरे खंडर में जल रही आग के पास बैठा एक पंडित कुछ मंत्र जाप कर रहा था। जमीन पर घुंघरू सजी पायल वाले पांव छन छन करते चल रहे थे और मंडप में खड़ा था एक दुल्हा। अगले दिन अवनी की आंख खुलती है और वह देखती है अपनी दुल्हन के जोड़े में थी, जिसकी मांग से सिंदूर सजा था। मांग सजी थी, मगर क्या वह दुल्हन बनी थी? शादी तो हो गई थी, मगर क्या वह किसी की पत्नी बनी थी? आखिर इश्क की इस दास्तां में ये कैसा खेल है कि सब एक दूसरे से नफरत में तो कभी इश्क में मरे जा रहे हैं। जानने के लिए देखते रहिए हमारी एकदम नई और अलग कहानी ishq mein marjawan केवल love city पर। हेलो दोस्तों, याद कर रहे हो या नहीं हमें? पर श्लोक, मैं तो चाहती हूँ कि ये हमें बिल्कुल भी याद ना करें। अरे याद नहीं करेंगे तभी तो नई कहानी से दिल लगाएंगे ना। दुल्हन बनी अवनी अपने होश में आती है और अपना घूमता हुआ सिर पकड़ती है। आह, आह, ये सिर इतना घूम क्यों रहा है? और अवनी झूमते हुए उठ खड़ी होती है और अपने हाथ में कंगन देख चौंकती है। तभी वह आईने के आगे जा खड़ी होती है। ओह गॉड, नो, मैं दुल्हन के कपड़ों में क्या कर रही हूँ और मैं कहाँ हूँ? मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा है? आह, ये जगह, ये जगह तो। तभी अवनी पलटकर बिस्तर की ओर देखती है तो उसके होश उड़ जाते हैं। बिस्तर पर औंधे मुंह करके एक लड़का पड़ा था जिसने दूल्हे के कपड़े पहने थे।
ए उठो उठो, कौन हो तुम? और जैसे ही वह लड़का अपना चेहरा उठाता है, अवनी उसे देख हैरान थी। वह अर्णव ही था। तुम, आखिर तुम हो कौन? और ये सब क्या तमाशा है? तभी अर्णव आकर अवनी का हाथ थामता है।
अब से यही तुम्हारा घर है अवनी, तुम और मैंने शादी की है, इसीलिए अपने पति के पास रहना तुम्हारा काम है।
अवनी के पांव के नीचे से तो मानो जमीन ही खिसक गई हो। Excuse me, who the hell are you? शादी? कौन सी शादी और कब हुई? मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं हूं। अवनी को रात का आखिरी समय याद आता है जब वह अविनाश के साथ अपने कमरे में खड़ी थी।
अवनी सिंह, तूने जो आज मेरे घर पर तमाशा खड़ा किया है, उसके बाद मेरी नजरें हर वक्त तुझ पर ही रहेंगी।
और अविनाश वहां से चला जाता है। अविनाश बहुत भड़का हुआ था और वह फोन निकालता है।
उस अवनी को शादी करनी है ना, मैं करता हूं उससे शादी। ऐसी शादी करूंगा कि अब से मेरा नाम लेने से भी वो कांप उठेगी।
अवनी अविनाश के इस रवैये से दुखी थी। पापा, भगवान ने हमें इतना सक्षम तो बनाया है कि हम कमा कर खा रहे हैं, तो ये प्यार में अमीरी, गरीबी और हैसियत कैसी? मेरा दिल टूट गया है पापा। अवनी रोते हुए बाहर जाने लगती है, तभी उसकी माँ उसे रोक देती है। अभी घर से बाहर ना जा अवनी, यह सनकी अविनाश आज ही धमकी देकर गया है, कहीं कुछ। मगर अवनी नहीं मानती और बाहर जाकर शराब पीकर सड़क पर चलने लगती है। दिल मेरा पूछ रहा है तुमसे, क्या प्यार करोगी मुझसे, मुझसे। तभी अचानक से पीछे से काले रंग की एक गाड़ी आती है जो अवनी के करीब आकर रुकती है और उसे खींचकर अंदर बिठा लेती है। वह छटपटा रही थी
ले चलो इसे मंडप में।
और वह एक खंडर में दुल्हन के रूप में खड़ी कर दी जाती है। अवनी नशे की हालत में धुंधली आंखों से देख रही थी। सामने आग जल रही थी और हवन कुंड के पास खड़ा था अर्णव, जिसके हाथ बंधे हुए थे।
ये सब क्या कर रहे हो आप सब? मेरी अवनी के साथ जबरदस्ती मत करो, छोड़ दो उसे प्लीज, ऐसा ना करो। आखिर हो कौन तुम सब?
तभी एक बदमाश आकर अर्णव के थप्पड़ मारता है।
चुपचाप अभी इससे शादी करो, वरना हम सब मिलकर इसके कपड़े फाड़ देंगे। <laughs> देखना चाहोगे?
और वह बदमाश अवनी की ओर अपना हाथ बढ़ाता है।
नहीं नहीं, मैं करूंगा, इसे छूना नहीं।
<laughs> शादी शादी हो रही है, <laughs> मैं भी करूंगी शादी, पर उस बैड बॉय से नहीं। तुम मुझे गुड बॉय नजर आ रही हो, मैं तुमसे ही करूंगी। <laughs> और अर्नव अवनी से शादी रचाता है। तभी अर्नव अवनी की मांग भरते हुए उसका चेहरा देखता है।
ये खेल कैसा है, कौन खेल रहा है मैं नहीं जानता, मगर मैं तो असल में तुमसे इश्क करता हूँ मेरी अवनी।
और अर्नव द्वारा अवनी की मांग भरते ही वह उसकी बीवी बन जाती है। वो बदमाश अवनी और अर्नव को गाड़ी में बिठाकर सीधे अर्नव के घर पर फेंक कर चले जाते हैं।
काम हो गया है, अब हर शर्मिंदगी का बदला लिया जाएगा।
अवनी को रात की धुंधली सब बातें याद आती हैं, जिसे याद कर वह अपना आपा खो बैठती है। ये शादी ये शादी नहीं धोखा है। एक मिनट, मैंने तुम्हें कहीं देखा है। तुम तो वही हो ना जो उस दिन मेरे ऑफ़िस के बाहर थे। तुम सब मिले हुए हो।
नहीं अवनी, मैं किसी से नहीं मिला हुआ। मैं तो उस रात घर से बाहर जा रहा था, तभी कुछ लोग मुझे पकड़कर वहाँ उठाकर ले गए।
अवनी अर्नव के घर में बाहर जाकर देखती है तो वह घर तो बहुत छोटा सा था। ये क्या? धोखे से शादी हुई वो भी एक भिखारी से? ये तो मेरे कमरे से भी छोटा घर है। हे राम, मैं तो बर्बाद हो गई। पापा मुझे बचा लो, मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है।
अवनी पहले फ्रेश हो जाओ, फिर चलेंगे ना माँ पिताजी के पास।
एक्सक्यूज मी, वो मेरे मॉम डैड हैं, तुम जैसे भिखारी के नहीं। मेरी मॉम को देख लोगे ना तो तुम्हारी मॉम तो उनके आगे दासी लगेंगी, दासी। हाँ। और अवनी वहाँ से चली जाती है। अर्नव को अवनी की बात से बहुत चोट पहुँचती है।
हाँ मेरी माँ दासी ही तो है जो भगवान की सेवा करने उनके पास चली गई।
अर्नव अवनी को उसकी माँ बाबा के यहाँ लेकर जाता है। मॉम डैड, दरवाज़ा खोलो, मैं आपकी अवनी।
नाम मत ले हमारा अपनी ज़ुबान से, हमारी कोई बेटी नहीं है।
शाबाश बेटी, मेरा दूध जितना लज्जित कर सकती थी उतना कर ही दिया ना तूने। शाबाश। अपनी अब चली जा यहाँ से तू, इस घर में तेरी अब कोई भी जगह नहीं है। मगर आखिर हुआ क्या है? और वो दरवाज़ा नहीं खोलते हैं और अवनी उदास होकर रोते हुए अर्नव के साथ लौटती है।
अवनी तुम उदास मत हो, मैं हूं ना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, तुम्हारी परछाई की तरह।
वह अवनी का हाथ पकड़ता है तो अवनी हाथ छटक कर घर के अंदर चली जाती है और कमरे से बाहर अर्नव का सारा सामान फेंकते हुए दरवाज़ा लगा लेती है। बेचारे अर्नव के घर में रहने को एक ही कमरा था, मगर वह कुछ नहीं बोलता।
कोई बात नहीं अवनी, मुझे घर में रहने की जगह की नहीं पड़ी, मुझे तो बस मेरी अवनी के दिल में।
रात का समय होता है, अवनी के पेट में चूहे कूद रहे थे। वह आहिस्ता से दबे पांव बाहर आती है। जैसे ही वह दरवाज़ा खोलती है तो देखती है कि अर्नव तो वहां दहलीज के पास चादर बिछाकर सो रहा है। छी, ऐसे भिखारी से शादी करने से अच्छा तो था अविनाश मुझे उसकी रखेल या नौकरानी ही बना लेता। अर्नव ये बात सुन लेता है, मगर वह अपने आंसुओं का घूंट पी कर सोता रहता है। अवनी अर्नव को लांग कर रसोई घर में जाती है।
ये बर्तन भी खाली है, ये भी खाली है, ये भी। अरे इस घर में कुछ खाने को है भी या नहीं? अवनी बर्तन उठाकर घर से बाहर फेंकने लगती है। रात के अंधेरे में इतना शोर होने से वहां आसपास रह रहे लोग जाग जाते हैं और अवनी को ऐसा करते देख अचरज में पड़ जाते हैं। अरे ये तो कल ही आई है, आते ही लड़के की नाक में दम करना शुरू कर दिया। अवनी ये सुनती है और बर्तन उठाकर औरत की ओर फेंकती है। इसके साथ तुम्हारा भी सर फोड़ दूंगी, मेरी अम्मा बनने की कोशिश ना करना, ठीक है ना?
अवनी बस करो प्लीज, आज के लिए काफी है। हम दोनों घर के अंदर बात करते हैं ना, यहाँ मेरी माँ की बहुत इज्जत है, प्लीज अंदर चलो।
और अर्णव अवनी को अंदर लेकर जाता है। ओ my God, तुम्हारी भिखारी माँ की भी इज्जत थी क्या? ओह, कहीं वो फेंके हुए पैसों को देखकर झुकती नहीं थी क्या? और फिर सिर्फ बंधा नोट ही लेती थी भिक्षा में? <laughs> अवनी के शब्द तीर की तरह बार बार बस चलते ही जा रहे थे। उस रात एक और राज अपने रहस्य की ओर बढ़ रहा था। रात के अंधेरे में निरंजन के घर से दबे पांव काली कंबल ओढ़े कोई निकल रहा था। निकलते हुए वह अगली गली में घुस जाता है और वहां सड़क पर उसे एक काली गाड़ी नजर आती है। काली गाड़ी उसके सामने रुकती है और वह उसमें बैठ जाता है।
किसी को पता तो नहीं चला ना?
नहीं, किसी को नहीं पता चला। अब आगे क्या करना है?
मैं खुद बताऊंगा तुम्हें, तब तक माहौल थोड़ा शांत रखना होगा।
सीधा सा दिखने वाला राज कोई तो राज दबाए हुए था और आखिर कौन थी वो लड़की? राज गाड़ी से बाहर आता है और दबे पांव घर लौट रहा था। अचानक तभी घर की लाइट ऑन हो जाती है। अंजना ने राज को चोरी छिपे घर में आते देख लिया था।
माँ तुम सोई नहीं? वो मैं बस
अवनी की भूख के मारे जान निकल रही थी।
मैं कुछ बना दूं तुम्हारे लिए अवनी? मुझे तो भूखे रहने की आदत है। मैं जानबूझकर एक वक्त का खाना नहीं खाता ताकि मुझे एहसास रहे कि भूख लगना कैसा होता है और मैं अपने पुराने दिन ना भूलूं।
अवनी को तो अर्णव की हर बात से चिढ़ थी। अगर तुम बीच में ना आती तो आज मैं अविनाश से शादी कर महल जैसे घर की महारानी होती। पता है अगर मुझे भूख लगती तो वो कुछ बनाता नहीं, बल्कि पिज्जा की दुकान ही खरीद कर ला देता। अर्णव को अपने हालात पर गुस्सा आता है और वह अवनी के जाने के बाद अपना एक और गुल्लक तोड़कर उसमें से पैसे निकालता है।
अवनी भले ही मैं भूखा रह जाऊं, मगर तुम्हारी ख्वाहिशें जरूर पूरी करूंगा। I love you Avani, I love you.
Raj घबराता हुआ अपनी माँ की ओर देख रहा था कि तभी अंजना उसकी ओर देखकर मुस्कुराई। वही थी ना वो?
हाँ माँ, वही थी पायल।
उसे शक तो नहीं हुआ ना कुछ?
नहीं माँ, पायल हमारे प्लान के बारे में कुछ भी नहीं जानती है, कुछ भी नहीं।
शाबाश बेटा, जो अपनी ना कर सकी वो अब तू करेगा। और तब मैं गर्व से कहूं कि मैं हूं अंजना सिंह, राज की माँ। राज इमोशनल होकर अंजना को गले लगा लेता है।
अब इस इश्क में अभी तो खेल और भी लंबा खेला जाएगा, मौत का खेल भी। और तभी वहां अविनाश के घर का दरवाजा खुलता है और रात के अंधेरे में एक लड़की की काली परछाई उसके कमरे की ओर बढ़ रही थी, जिसके हाथ में पिस्टल थी। वह जाकर सोते हुए अविनाश के सिर पर गन पॉइंट करती है। मेरे ishq mein marjawan, तू जो कहे मैं कर जावा। अचानक अविनाश की आंख खुलती है, मगर वहां पर कोई भी नहीं था। अगले दिन जैसे ही अवनी उठती है, वह कमरे के बाहर आती है तो टेबल पर ढेर सारे पिज्जाज रखे देखती है और अर्नव का एक नोट देखती है।
अवनी, चाहे मुझे मेरे सारे सपनों को बेचकर तुम्हारी ख्वाहिशें खरीदनी पड़ जाए, मैं वो भी पूरी करूंगा, क्योंकि मैं तुमसे बेइंतहा प्यार करता हूँ। तुम सोच भी नहीं सकती इतना ज्यादा।
<laughs> बेवकूफ कहीं का, कल मिले एक दिन हुआ है और जनाब प्यार करते हैं। हाँ। अवनी दबाकर खाना खाती है। अब से अवनी की लाख बेरुखी पर भी अर्नव उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता है। अर्नव के पांव के छाले, माथे के पसीने और भारी कंधों ने कभी भी अवनी के किसी इच्छा को मरने नहीं दिया, मगर अवनी का पैसों का मोह कभी भी अर्नव के प्यार की ओर नहीं देख सका। जैसे ही अर्नव कुछ अच्छा लाता, अवनी उसे फेंक देती। छी, ऐसी चीज तो हमारे नौकर भी इस्तेमाल नहीं करती। अच्छा सुनो, मुझे पांच हजार रुपए चाहिए, मुझे पार्लर जाना है।
पांच हजार?
और इस बार अवनी की खुशी के लिए अर्नव का एक और गुल्लक टूट जाता है और वह इस बार भी अवनी का मन रखता है। अर्नव काम के सिलसिले में अक्सर बाहर रहता था और अवनी घर पर अकेली। तभी उसकी नजर एक बंद कमरे पर पड़ती है और वह उस कमरे को खोलती है। इस कमरे में इतना अंधेरा क्यों है? और अवनी कमरे की बत्ती जलाती है तो उस कमरे में लाल रोशनी में दीवारों पर लटक रही ढेरों तस्वीरें उसे नजर आती हैं। ओ गॉड, ये सब क्या है? उस कमरे में अवनी की हर एक पल की तस्वीर थी, जब अक्सर अर्नव उसे छिपकर देखता था। अवनी की आंखों में अर्नव के द्वारा किया गया ऐसा प्यार देखकर आंसू छलक गए थे। इतना सब, वो भी बस मेरे लिए? कब से अर्नव, आखिर कब से? हो कौन तुम? तभी वहां अवनी के मन की परछाई आती है। क्या हुआ, पिघल गया ना मन? बस इतनी सी चीज से? थोड़ा दिमाग लगा अवनी, जिंदगी खाली पेट नहीं गुजरेगी। और ये और इसका तो पूरा खानदान ही भिखारी लगता है। ऐसे आदमी के साथ कैसे गुजारा करेगी तू अपनी, कैसे? हाँ, तुम एकदम सही कह रही हो अवनी, मुझे प्रैक्टिकल होना होगा। मैं नहीं चाहती मेरी हालत भी इस भिखारी पने और इस गरीब माँ की तरह हो। और अवनी वहां से जैसे ही निकलने लगती है, वह देखती है कि सामने एक औरत की तस्वीर टंगी है जिस पर माँ लिखा था। तस्वीर पर फूलों की माला टंगी थी। अवनी ये देखकर सहम जाती है। ये अर्नव की माँ है? इसका मतलब मैं इतने समय से उसकी मरी हुई माँ को बक रही थी। उसे अपने किए पर पछतावा होता है। अंजना के मन में एक अलग ही बात छिपी हुई थी। वह अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी होकर हंसती है। <laughs> मंडप में बैठी एक लड़की लगातार रोई जा रही थी।
<laughs> नहीं आया ना वो, जानती थी, फिर भी धोखा खाई। वो नहीं आया ना? <laughs> नहीं आया ना? <laughs> अवनी को घर से बाहर जाता देख अंजना एक फोन मिलाती है। हाँ, अवनी घर से निकल गई है। ठीक है, आने दो उसे। अब देखते हैं कि इश्क के इस खेल में कौन मोहरा है और कौन चाल चल रहा है। इश्क, वफा और मौत के इस खेल में आखिर किसकी होगी शय और मात। दोस्तों, हर नई कहानी का बेस बनने में समय लगता है। वही बेस हमारी इस कहानी का तैयार हो रहा है। मगर आप यूं ऐसे रूठ कर जाएंगे तो आने वाले कैसे आप तक आएंगी? अभी love city का सफर शुरू ही हुआ है, असली मजा तो आगे आने वाला है।
इसीलिए जो अभी आपके साथ हैं उन्हें प्यार दीजिए। इश्क के रंग से तो हम आपको रंग चुके हैं, पर अब बारी है इश्क में मर जाने की। तो आइए ऐसी जुनूनी कहानी को मिलकर देखें जो आज से पहले किसी YouTube चैनल पर नहीं की गई है।
आओ श्लोक, हम तो देखते हैं love city की नई कहानी ishq mein marjawan, केवल love city पर। सुनो, अवनी घर से निकल चुकी है, अब आगे का काम तुम्हारा होगा। और वह लड़की की काली परछाई अवनी का पीछा करने लगती है। पीछा होता देख अवनी जोर जोर से चलने लगती है। जितनी तेजी से अवनी के कदम चल रहे थे, उतनी ही तेजी से अवनी की परछाई भी चल रही थी। मगर एक जगह जाकर अवनी रुक जाती है, क्योंकि सामने दीवार थी। अवनी के पांव कांप रहे थे। क, क, क्या चाहती हो तुम? तेरी मौत। <laughs> ishq mein marjawan, तू जो कहे वो कर जावा। हाँ। <laughs> इस ishq mein marjawan. और परछाई अवनी की ओर चाकू से मार देती है। आह! अवनी को लगने वाली चोट तो बीच में ही किसी और को लगती है। अर्नब ने वह चाकू अपने ऊपर ले लिया था और वह घायल हालत में ही सामने खड़ी उस लड़की की परछाई पर झपट पड़ता है।
कौन है तू और क्यों मारना चाहती है मेरी अवनी को?
मगर वह लड़की अर्नब के हाथ नहीं आती और वहां से भाग जाती है। अब सवाल यह है कि क्या यह वही लड़की है जो अवनी के भाई राज के साथ उस रोज गाड़ी में थी? तो क्या इस खेल में राज भी शामिल है? और अंजना? अंजना ने अपनी ही बेटी पर हमला क्यों कराया था? सवाल बहुत से हैं, मगर जवाब तो आप ही देंगे। तो अभी आइए कमेंट बॉक्स में और सब अपनी अपनी कहानी का वर्जन बताएं। अर्नब सड़क पर घायल हालत में था। अवनी ये देख घबरा रही थी। तुम पागल हो क्या अर्नब? तुम्हें बीच में आने की क्या जरूरत थी?
I love you Avani.
और बेहोश अर्नव को जैसे तैसे अपनी घर लेकर आती है। तभी पास के क्लिनिक से डॉक्टर आकर अर्नव को देखता है।
देखिए, खाओ इतना जानलेवा तो नहीं है, मगर अभी कुछ दिनों के लिए ये कोई काम ना करें तो ही बेहतर है। ये रही दवाइयां, आप लेकर आइए।
डॉक्टर के जाने के बाद अर्नव उठने लगता है। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना अर्नव? सुना नहीं कि अब तुम्हें सिर्फ बेड रेस्ट करनी है?
अवनी, अगर आराम करूंगा तो हम खाएंगे क्या? यहाँ तो मैं रोज जितना कुआं खोदता हूँ उसी में से पानी पीते हैं। अगर बिस्तर पर पड़ा रहा तो तुम क्या खाओगी?
मैं कमा लूंगी, पर तुम अभी आराम करो। और अपनी दवाई लेने बाहर जाती है। अवनी के जाते ही अर्नव फोन निकालता है।
हाँ, वो अभी घर से निकली है।
अविनाश अपने कमरे में खिड़की के पास खड़ा था कि तभी वही परछाई लड़की दरवाजे पर चाकू लेकर खड़ी होती है और धीरे धीरे अविनाश की ओर बढ़ने लगती है।
मुझे अवनी क्यों याद आ रही है? बहुत दिनों से उसकी कोई खबर भी नहीं मिली है।
वह एक फोन करता है।
हेलो, अविनाश बोल रहा हूँ। जिस काम के लिए तुम्हें पहले रखा था, अब फिर से उसी काम पर लग जाओ। ठीक है सर।
राज मुस्कुराता हुआ अपनी माँ के पास जाता है।
माँ, उसी का फोन आया था, कहता है कि फिर से मेरी जरूरत है अवनी दीदी के बारे में जानकारी देने के लिए। मैंने हाँ बोल दिया।
शाबाश, वो सोचता है कि वह सारा खेल खेल रहा है, मगर इस खेल का मास्टरमाइंड तो इसी घर में है। <laughs>
मैं पायल को फोन करता हूँ।
और राज फोन निकालकर फोन करता है तो वह फोन अविनाश के ठीक पीछे बजता है। अविनाश चौंक कर पीछे मुड़ता है तो देखता है एक लड़की चाकू लिए पीछे खड़ी थी जो उसकी ओर देखकर मुस्कुरा रही थी।
तुम मेरे कमरे में?
ओ कम ऑन भाई, मैं तो तुम्हारे लिए एप्पल लेकर आई थी। लो ये सेब लो और ये चाकू, कुचल दो इस सेब को। <laughs>
तू पागल वागल हो गई है लगता है छोटी। चल जा अब यहां से, मैं भी थोड़ा परेशान हूं।
क्या हुआ भाई, परेशान हो तो मुझे बताओ, शायद मैं आपके काम आ सकूं।
नहीं, तुझे मेरे किसी भी मामले में घुसने की जरूरत नहीं है। आराम से घर में रहकर एंजॉय कर।
अविनाश तिलमिलाता सा वहां से चला जाता है और पायल गुस्से से सेब पर चाकू मारती है। अवनी दवाई लेने जाती है तो दुकानदार उसे बिल देता है। पांच हजार की दवाइयां, मगर इतने पैसे मैं कैसे? तभी वह पर्स में हाथ डालकर देखती है कि अर्नव ने उसे पांच हजार रुपए पार्लर के लिए दिए थे। पर ये तो मेरे हैं, अगर इन्हें दे दिया तो मैं पार्लर कैसे जाऊंगी? नहीं नहीं, अवनी तेरा रूप रंग भूख इच्छाएं सब अर्नव की जान के आगे छोटी हैं।
अवनी तुरंत पैसे निकाल कर देती है और दवाई ले लेती है। आज से पहले मैंने ऐसा कभी नहीं किया था, मगर मुझे ऐसा करके बहुत सुकून मिल रहा है। मगर क्यों? और अपनी घर की ओर जाती है कि तभी उसे घर के अंदर से कुछ खुसफुसाहट सुनाई पड़ती है और वह दौड़कर जैसे ही अंदर जाती है तो देखती है कि अर्णव बिस्तर पर लेटा था, हाथ जोड़कर बड़बड़ा रहा था और उसके ठीक सामने वही लड़की चाकू लेकर उस पर हमला करने वाली थी। उसके हाथ खून से सने हुए थे। ये तो वही है जिसने पहले भी अर्णव पर हमला किया था। अवनी पीछे से जाकर उसे धकेल देती है। बहुत बड़ी गलती कर रही हो तुम इसे बचाकर। ये मेरा नहीं तो किसी का भी नहीं होगा, किसी का भी नहीं। वो किसी का नहीं, मेरा पति है लड़की। भले ही हमारी शादी एक फरेब हो, मगर वो अग्नि, वो सिंदूर और वो सात फेरे, वो कोई छल नहीं था। एक लड़ाई में मेरी इस किस्मत से लड़ रही हूँ और अब एक लड़ाई तुझसे भी लड़ लूँगी। अवनी अर्णव सिंह हूँ मैं, अर्णव की पत्नी। अगर दोबारा मेरे पति को हाथ लगाया ना तो। तभी अवनी उस पर जैसे ही हावी होने लगती है तो वह वहाँ से भाग जाती है। अर्णव अवनी को ऐसे देख एकदम शौक था।
अवनी, क्या कहा तुमने अभी?
हाँ तो अब शादी हुई है तो शादी ही कहूँगी ना। अब तुम अमीर हो या गरीब हो तो आखिर मेरे पति ही। खैर, ये रही तुम्हारी दवाइयाँ। अवनी में अर्णव की अच्छाई को देख बदलाव आ रहा था। वह अर्णव की देखभाल करने लगी थी। अविनाश अवनी के ख्यालों में खोया हुआ था कि सड़क पर गाड़ी चला रहा था कि तभी उसके पेड़ के पीछे वही लड़की नजर आ
आज तो जानकर ही रहूँगा।
और वह गाड़ी से उतरकर उस पेड़ की ओर जाता है। जैसे ही लड़की भागने लगती है, अविनाश तुरंत उसका हाथ झपट लेता है। <laughs> छोड़ो ना अविनाश, यूँ सारे आप मुझे पकड़ोगे?
हम्म तो इतना सताओगे अब तुम मुझे महक।
क्या कर रहे हो डार्लिंग? तुम लाख छिपा लो प्यार, मगर दुनिया को पता चल जाएगा।
मगर मैडम ऐसे छिप छिप कर मिलने से मिलने का मज़ा तो आएगा ना। <laughs>
Oh, I missed you so much, honey. So, so, so much.
मैं भी किन चीज़ों में उलझ गया महक। अगर डैड ने बरसों पहले वो कांड ना किया होता तो आज कहानी ही कुछ और होती।
अविनाश की आँखों में एक अलग सी आग थी। महक उसे सीने से लगाकर शांत करती है। सुनिए जी, अवनी ने हमारी पीठ में छुरा भोंका है। ऐसे में उस इस चीज का एहसास होना बहुत जरूरी है कि हमें छोड़कर वो अगर गई है तो उसे दुनिया का कष्ट कितना झेलना पड़ेगा। आप उसके सारे अकाउंट्स ब्लॉक कर दीजिए। निरंजन अवनी से बहुत प्यार करता था, मगर वह भी अवनी के बिना बताई गई शादी से एकदम हर्ट हो चुका था। वह अवनी के अकाउंट ब्लॉक कर देता है, साथ ही अंजना उसे कागज पत्र भी चला देती है।
देख अवनी, अब इस दुनिया में जीना कितना मुश्किल होगा। अंजना की नफरत अवनी के लिए बहुत भारी पड़ रही थी। अर्णव जब सो रहा था तो अवनी देखती है कि घर में सारा राशन खत्म हो रहा है और अर्णव की आगे की दवाई भी। वह कमरे में जाती है तभी पर्दे के पीछे अवनी को कुछ गुल्लक दिखते हैं, जिस पर अवनी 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 लिखा था। ये क्या? इसका मतलब अर्णव ने हर बार मेरी जरूरत पर अपनी बचत के पैसे खर्च कर दिए? आज की इस आर्टिफिशियल दुनिया में इतना सच्चा प्यार क्यों कर रही हो अर्णव तुम? वो भी मुझसे, जिसने साफ मन से ज्यादा तो आराम और दौलत को ही चुना। अवनी की आवाज में आत्मगलानी कूट कूट कर भरी थी। शायद अकाउंट में जो पैसे हैं उससे इस घर की तकलीफ दूर कर सकूं। मगर अवनी जब पैसे निकालने जाती है तो उसे वहां भी निराशा ही होती है। अब अवनी के हाथ में ना पैसा था ना नौकरी। वह घर लौट रही थी कि तभी उसने पड़ोस के मोहल्ले से एक काम वाली को बाहर निकलते जाते देखा। तू निकल जा, काम धेले का भी नहीं करती है और सामान चुराया हजारों का। चली जा और कल से मत आना। अवनी का पूरा ध्यान उधर ही था। आज के टाइम में तो रिश्ता ढूंढना फिर भी आसान है, मगर एक अच्छी काम वाली ढूंढना तो आइयो तौबा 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 लगे ऐसी काम वाली को तो। पर बहन अब तो क्या करेगी, यहाँ तो कोई दूसरी नौकरानी मिलना मुश्किल है। देख मुझे फालतू पैसे देना पड़े मैं दे दूंगी, मगर इस बार काम वाली तो अच्छी ही रखूंगी। अवनी वहां से चली जाती है और जैसे ही घर लौटती है घर में चारों ओर देखती है। क्या सोच रही है तू? तू एक पढ़ी लिखी लड़की है, ऐसे ख्याल अपने मन से निकाल दे। नहीं अवनी, अब यही तेरी जिंदगी है, इसे स्वर्ग बनाना तेरा काम है। वो वक्त याद कर जब इस लड़की ने अपने पाँव के छाले हाथों से मिट्टी लकीरें और शरीर से बहते खून और पसीने की ओर देखा भी नहीं, ताकि सिर्फ तू खुश रह सके। याद कर अवनी, याद कर। तभी अर्णव नींद से जाग जाता है।
आ गई तुम अवनी, भूख लग रही है बहुत।
अवनी अर्णव के लिए खाना बनाती है। घर में इतना ही राशन बचा था कि अवनी बस एक इंसान का खाना बना सकती थी, जो कि उसने अर्णव को दे दिया।
अवनी तुम भी तो खाओ।
नहीं अर्णव तुम खाओ, मेरा पेट भरा है, मैंने बाहर कुछ खा लिया था।
नहीं, मेरे साथ खाओ, चाहे दो कौरी खाओ पर खाओ। तुम साथ खाओगी तो भूख से ज्यादा मीठी मुझे रोटी लगेगी। इस घर में जो भी आएगा और जो भी बनेगा उस पर पहला हक तुम्हारा होगा अवनी, सिर्फ तुम्हारा।
अर्णव की यह बात सुनकर अवनी का तो कलेजा ही फट गया। इतना प्यार तो उसे कभी अपने घर पर भी नहीं मिला था। अवनी इमोशनल होकर अर्णव के सीने से लगती है। पहली बार ये लम्हा आया था। अर्णव तो एकदम सुन हो गया था। अवनी उठकर जाने लगती है।
अर्नव, मुझे एक बहुत अच्छी नौकरी मिली है, मैं कल से ज्वाइन करने वाली हूँ, अब सब ठीक हो जाएगा। अर्नव ये जान खुश होता है। अगले दिन अवनी उस मोहल्ले में काम करने जाती है। अवनी इतनी सुंदर थी कि किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि वह नौकरानी है। अवनी झाड़ू पोछा बर्तन सब करके थकी हुई घर लौटती है, मगर उसने एक बार भी अर्नव को एहसास नहीं होने दिया। धीरे धीरे दोनों पति पत्नी का प्यार बढ़ने लगा। अब अवनी और अर्नव एक ही बिस्तर पर सोने लगे थे। अर्नव, माँ के साथ क्या हुआ था? अर्नव ये सवाल सुनकर सहम जाता है और उसके कानों में कुछ आवाजें और धुंधली यादें चलने लगती हैं। इस दूसरी औरत के लिए मुझे छोड़ा था।
उठा के बाहर फेंको इसे और इसके बच्चे को।
कहाँ खो गए अर्नव, बताओ ना।
कुछ नहीं, दिल का दौरा पड़ा था माँ को।
कुछ जख्म आप चाहकर भी किसी को नहीं दिखा पाते। ऐसा ही दर्द अर्नव के सीने में दफन था और शायद अंजना के भी। अगले दिन अवनी काम करने उस मकान में पहुंचती है तो वहां कुछ तैयारी होता देखती है। दीदी, यहाँ क्या हो रहा है? मेरे पोते का मुंडन है, गेस्ट लोग आते ही होंगे, तू फटाफट काम निपटा दे। और सुन, आज घर मत जाना, जो मेहमान आएंगे वो कुछ पैसे देंगे तेरे नाम के, तेरी कमाई हो जाएगी। <laughs> अवनी ये सुनकर खुश हो जाती है और मेहमान आने लगते हैं। तभी दरवाजे से अंदर आते हैं निरंजन और अंजना। वो आकर अंदर बैठते हैं। ये लो, हमारे खास मेहमान तो अभी आए हैं। हमारे गरीब खाने में आने का बहुत शुक्रिया बहन जी आपका। अवनी बेटा शरबत ला तो। अंजना निरंजन अवनी का नाम सुनते ही एक दूसरे की ओर देखते हैं। अवनी नौकरानी है हमारी, बड़ी ही होनहार है। फंक्शन का न्योता अर्नव के पास भी पहुंचा था तो वह भी बीमार हालत में उठकर धीरे धीरे उस घर में अंदर जा ही रहा था। अवनी शरबत लेकर बाहर आती है और वह सामने अपने माँ बाप अंजना और निरंजन को देख चौंक कर शरबत गिरा देती है। वहीं अंजना निरंजन अपनी बेटी को नौकरानी बना देखकर हिल गए थे।
अवनी तुम ये सब?
अवनी को सारी आंखें चारों ओर से घूर रही थी। अब देखिए अगले भाग में कि कैसे जिंदगी के इस चक्रव्यूह से निकलेंगे कहानी के अहम किरदार बाहर। अवनी की नजरों के सामने एक और उसके माँ बाप थे तो दूसरी ओर उसका पति अर्नव। अवनी के हाथ से शरबत की ट्रे नीचे गिर जाती है। सारे मेहमानों में सनसनी फैल चुकी थी।
अवनी बेटा तू तू यहाँ ये काम? ऐसी क्या नौबत आ गई थी?
अवनी की नजर नीचे झुकी हुई थी। नौबत क्या आई होगी जी, अपने माँ बाप को जलील करने के लिए जानबूझकर कर रही होगी। इसने तो कसम ही खा ली है ना कि हमारी समाज में नाक कटाकर ही रहेगी।
अवनी, तुम ये सब इतना छोटा काम करना ज़रूरी था क्या अवनी?
हाँ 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 जरूरी था। अगर मैं अपना परिवार बचाने के लिए और घर चलाने के लिए मेहनत मजदूरी कर रही हूँ तो इसमें क्या बड़ा क्या छोटा। कम से कम किसी के आगे हाथ तो नहीं फैला रही ना पापा। निरंजन अवनी की ओर जैसे ही बढ़ता है वो उसे रोक देती है। बस रहने दीजिए, जिस दिन आपने मुझे मेरे हालातों पर छोड़ दिया था तभी आपकी अवनी आपको छोड़ चुकी मॉम एंड डैड। मेरे अकाउंट ब्लॉक कर, मेरे डॉक्यूमेंट्स छिपाकर आपने सोचा कि मैं आकर गिड़गिड़ाऊंगी? नहीं, मैं आई थी, मैं आपसे बात करना चाहती थी, तब आपने मेरी एक ना सुनी। अपने पापा से ऐसे बात करेगी तू? बस सच बोल रही हूँ मॉम, और ये सच बोलने की हिम्मत मुझे मेरे पति यानी अर्नव से मिली है। मैं जान गई हूँ कि रोटी मीठी होने से ज्यादा एक ही रोटी में दोनों का मिल बांट कर खाना ज्यादा मीठा है। अरे अरे भाई साहब, भाभी जी, मैं तो जानती ही नहीं थी कि अवनी आपकी बेटी है। अगर जानती तो ये सब काम थोड़े ही कराती। मुझे माफ कर दो। <laughs> दुनिया भर में मैं रेफरेंस से नौकरियां मिलती हैं और यहाँ मेरे माँ बाप की रेफरेंस की वजह से मेरी नौकरी चली गई आज। चलो अर्नव, जिंदगी अभी बहुत लंबी है, साथ मिलकर जीनी है। चलो यहाँ से। अवनी का स्वाभिमान आज भरी भीड़ में बोल रहा था। अर्नव को अपनी पत्नी पर बहुत गर्व था। दोनों घर लौटने लगते हैं, तभी अंजना जाती हुई अवनी की ओर देखकर मुस्कुराती है। अच्छा हुआ इस लंगड़ी घोड़ी पर दाव नहीं लगाया मैंने। हम्म, चलो देखती हूँ ये खेल कहाँ तक जाता है। अवनी और अर्नव घर लौटते हैं। अवनी अर्नव से नजरें चुरा रही थी, तभी अर्नव उसे अपने पास बिठाता है और उसके हाथों पर मलहम लगाता है।
मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ अवनी, शायद तुम नहीं जानती हो।
नहीं जानती हूँ, मैं जान गई हूँ कि तुम मुझे कितना चाहते हो अर्नव। आज तक जिससे प्यार करने का दावा मैं कर रही थी, तुम्हारी करीब होने पर मुझे तो उसका ख्याल तक नहीं आया। मैं तुम संग जीना चाहती हूँ। और ये कहती ही अवनी अर्नव के गालों को चूम लेती है। आज पहली बार अर्नव और अवनी में पति पत्नी वाला रिश्ता बनता नजर आ रहा था और उन दोनों के बीच नजदीकियां आ जाती हैं और दोनों के बीच रुका हुआ वही प्यार बहने लगता है। अब अर्नव और अवनी के बीच सब ठीक हो गया था। कुछ दिन में अवनी माँ बनने वाली होती है, मगर ये बात अर्नव से नहीं कहती है। मैं अर्नव को सरप्राइज दूंगी और उसे बता दूंगी कि कैसे एक नकचढ़ी सी लड़की तुम जैसे भोले और साफ मन के लड़के के प्यार में पड़ गई थी। <laughs> उधर अर्नव के भी मन में कुछ तो चल रहा था।
ये एकदम सही समय है अवनी सिंह।
शाम को जब अवनी घर आती है तो उसे अर्नव कहीं नहीं मिलता। वह उसे घर के हर जगह ढूंढती है, तभी उसे एक खत मिलता है।
मुझे ढूंढना है तो इस पते पर आना अवनी। यही हमारी कहानी शुरू हुई थी, यही हमारी कहानी का फैसला होगा।
और अवनी अच्छे से तैयार होकर उस पते पर जाने के लिए निकल जाती है। अविनाश गाड़ी चला रहा था कि तभी उसे पेड़ के पास फिर से महक नजर आती है। अविनाश गाड़ी रोककर महक को अंदर बुला बिठा लेता है।
महक, तुम हमेशा यूं आत्मा की तरह प्रकट क्यों होती हो? तुम आम इंसानों की तरह क्यों नहीं आती जाती? और इस पेड़ के पास तुम्हें आखिर मिलता क्या है?
तभी महक अपने पैने नाखून अविनाश की गर्दन पर लगा देती है। अवनी कौन है? कौन है अवनी? पूरा शहर अवनी और अविनाश के बारे में बात कर रहा है।
शांत शांत मेरी माँ, शांत। कुछ नहीं है अवनी मेरे लिए, कुछ भी नहीं। वो तो बस एक खेल खेलते हुए वो मुझसे अपना दिल लगा बैठी थी। <laughs> बेवकूफ लड़की।
तभी महक आकर अविनाश की गोद में बैठ जाती है और अपने हाथों से उसका चेहरा सहलाने लगती है। <laughs> बेवकूफ है तो मार डाले उसे, बोलो।
नहीं नहीं, अवनी को जरा भी चोट मत पहुंचाना।
अविनाश के चेहरे की बेचैनी महक के मन में एक शक पैदा कर देती है। अवनी उस पते पर पहुंचती है तो वह पता तो उसके ऑफिस के पास का था, जिसे देख अवनी खुश होती है। हाँ, मुझे याद आ गया अर्नव कि हमारी कहानी यहीं से शुरू हुई थी। जब मैंने तुम्हारे तोहफे को ठुकराया था, मैं सब जान गई हूँ, मगर तुम हो कहाँ? अवनी थोड़ी आगे जाती है तो सामने एक बड़ा सा बंगला होता है, जैसे कोई महल हो। वह उसमें घुसती है और बड़ा दरवाजा जैसे ही खोलती है, अंदर का नजारा देख अवनी की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। तुम मगर कैसे? सामने लगे आलिशान सोफे पर बैठा अर्नव यूं बैठा था जैसे वह इस रियासत का राजा हो। वह अवनी को देखकर जोर से हंसता है।
<laughs> आओ हनी आओ, क्या हुआ, घर अच्छा नहीं लगा? ओ, तुम्हारे औकात से कहीं छोटा तो नहीं है? और बड़ा घर चाहिए? <laughs>
अर्नव, ये सब क्या है?
यही मेरा सच है अवनी, अर्नव रायचंद, करोड़पति अर्नव रायचंद हूं मैं। अरे अब तो अवनी कितनी खुश होगी कि उसका पति करोड़पति है। तो वो क्या हुई, करोड़पत्नी? <laughs>
और अर्नव अवनी का चेहरा पकड़कर उसे भींचते हुए फर्श पर धकेल देता है। अर्नव, आखिर क्यों कर रहे हो तुम ये सब, क्यों?
क्योंकि नफरत है मुझे तुमसे, बहुत नफरत। जी तो कर रहा है कि तुम्हें यहीं खत्म कर दूं, मगर तुम्हें मारकर भी क्या मिलेगा मुझे? जानती हो, जब मैं तुमसे इश्क का वो खेल खेल रहा था तब मुझे कितनी तकलीफ होती थी तुम्हारे करीब आकर। जी तो करता था कि मर जाऊं, मगर मैं क्यों मरूं?
मैं प्यार करने लगी हूँ तुमसे अर्णव।
अच्छा मुझसे या मेरी दौलत से? सच बताना अवनी।
अर्णव की नफरत की आग अवनी को भयंकर जला रही थी। तभी जैसे ही वह अवनी पर हाथ उठाने लगता है कि अर्णव का कोई हाथ रोक लेता है। अवनी उसका चेहरा देख चौंक जाती है। ये चेहरा, ये तो मैंने कहीं देखा था। हाँ, अर्णव के उस रेड रूम में, जहाँ उसकी माँ की तस्वीर लगी थी उसी के पास।
मेरा हाथ छोड़ दो मौसी, इसने मेरी ज़िंदगी को नरक किया है। अब नरक कैसा होता है ये देखने की बारी है इसकी।
अवनी अर्णव के कदमों में पड़कर गिड़गिड़ाने लगती है। आखिर मेरा कसूर क्या है अर्णव? सिर्फ़ यही ना कि मेरी उस अकड़ ने तुम्हारे तोहफे को ठुकरा कर तुम्हारी अकड़ को ठेस पहुंचाई। अगर ऐसा है तो लो, आज मैं हिसाब बराबर कर देती हूँ तुम्हें एक तोहफा देकर। मैं माँ बनने वाली हूँ तुम्हारे बच्चे की अर्णव। नई ज़िंदगी हमारे सामने खड़ी है, प्लीज़ ऐसा मत करो। अर्णव अवनी की ओर जाता है, उसकी आँख में आँसू थे और वह जाकर अवनी को प्यार से सहलाकर उठाता है। अचानक से उसके बालों को खींचकर उसे घर की चौखट की ओर धकेल देता है। इस घर में रहने के लिए जगह कमाई जाती है। अगर यहाँ रहना है तो वही सब करना होगा जो तू दूसरों के घर जाकर किया करती थी।
अवनी सिंह, इस घर में रहना है तो तुझे पहले यहाँ नौकरानी बनना होगा, और अगर काम ठीक से किया तो यहाँ रहने को एक कोना तुझे मिल जाएगा।
अवनी यह करने के लिए मान जाती है। मैं करूँगी, मैं अपने बच्चे को इस दुनिया में सुरक्षित लाने के लिए सब करूँगी। और उस दिन से आलिशान ज़िंदगी जीने वाली अवनी उल्टी गिनती शुरू हो गई थी। अवनी दिन रात घर को साफ़ कर चमकाया करती और अर्णव जानबूझकर गंदे जूते से फर्श खराब कर देता था। अवनी अर्णव का मन पिघलाने की हर कोशिश कर रही थी। अर्णव, ये लो तुम्हारा पसंदीदा हलवा, मैंने बनाया है।
Oh, how sweet of you Avni.
तभी उसे याद आता है कि कैसे अवनी ने अर्णव की चीज़ों को ठुकराया था और ये याद कर अर्णव हलवे की प्लेट उठाकर फेंक देता है।
तुम मेरे नज़दीक आने की कितनी ही कोशिश कर लो अवनी, पर तुम कभी कामयाब नहीं हो सकोगी।
तुम मार दो ना मुझे, चलो रोज रोज तिल तिल करके टॉर्चर कर रही हो, उससे अच्छा एक बार ही मैं खत्म कर दो ना, या मैं खुद ही को खत्म कर लेती हूँ। और अवनी चाकू उठाकर खुद की गर्दन पर जैसे ही लगाती है, अर्णव उसके हाथ को कसकर पकड़ता है और उसे अपनी बाहों में खींचकर उसकी गर्दन दबाने लगता है।
अवनी सिंह, एक बात कान खोलकर सुन लो, तुम्हारी जान पर सिर्फ़ मेरा हक है। ना मैं तुम्हें जीने दूँगा, ना ही इस इश्क में मरने दूँगा। तुम सिर्फ़ तड़पोगी, ठीक वैसे ही जैसे मैं तड़पता आया हूँ आज तक।
मगर अवनी अर्णव की नफरत की परत को हटाकर अपने लिए प्यार जगाने की हर कोशिश करती है। उस रोज अर्णव अपने कमरे में बैठा हुआ था कि तभी अवनी अपने गीले बालों के साथ वहाँ जैसे ही गुजरती है, उसका पाँव फिसलता है और वह गिरकर उसकी बाहों में आ जाती है। अर्णव की धड़कनें तेज हो गई थी। वह झिझक कर दूर हटता है, मगर अवनी उसे थामे रखती है और उसके सीने को छूती है।
क्या हुआ? हार्ट बीट तेज हो रही है। अब और अब तुम कितनी ही नफरत कर लो, मगर मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो।
नहीं करता मैं, मुझे तुमसे कोई प्यार नहीं है।
अच्छा, तो मुझे अपने नजदीक क्यों नहीं आने देते हो? कहो, जो समय हमने साथ बिताया था, क्या उसमें एक भी सच्चा पल नहीं जिसमें तुमने मुझसे प्यार ना किया हो? अर्णव अपनी आंखें बंद करता है तो उसे अवनी के साथ बिताए लम्हे याद आते हैं और वह भड़क कर वहां से उठता है।
ए लड़की, अगर इस घर में रहना है तो अपनी औकात मत भूलना, समझी?
अर्णव का गुस्सा अवनी को देखकर दिनों दिन बहुत बढ़ रहा था। ये देख अर्णव की मौसी भी उसे बहुत टॉर्चर करती थी। जैसी माँ वैसी बेटी, इन दोनों ने तो कसम खा रखी है कि इस घर को नरक बनाएंगे ही। ये मासी मेरी माँ के लिए क्या कह रही थी? माँ का इन सबसे क्या वास्ता? पायल राज के घर पर जाती है और दरवाजे की घंटी बजाती है। राज को बिन बताए यहाँ आ तो गई, बस मुझे कोई देखे ना। क्या करूं, वापस चली जाऊं क्या? चली ही जाती हूँ। और जैसे ही पायल लौटने लगती है उसके घर का दरवाजा खुलता है और वह देखती है कि सामने राज की माँ अंजना खड़ी थी जो उसे घूर रही थी। ए, ऐसे छिपकर कहाँ जा रही है लड़की? तूने ही फंसा रखा है ना मेरे बेटे राज को अपनी दौलत के जाल में। अंजना पायल का हाथ खींचकर उसे अंदर ले जाती है। नहीं आंटी, ऐसी कोई बात नहीं है, वो तो बस मैं और राज।
माँ कौन है? अरे पायल, तुम कब आई?
अंजना राज और पायल दोनों को घूरती है।
बस भी करो माँ, ये एकदम डर गई है।
<laughs> बड़ी ही सीधी लड़की है ये तो, रॉय परिवार में ऐसी सीधी लड़की कैसे हो गई? वो मैं गोद ली हुई हूं ना माँ जी, इसलिए शायद। <laughs>
माँ, आज तक पायल ने हमारी बहुत मदद की है। जैसा जैसा इसे करने को कहा वैसा ही इसने किया। मगर अब वक्त आ गया है हमें हमारे सवालों के जवाब जानने का। आखिर क्यों आपने पायल से इसी के परिवार के खिलाफ साजिश रचने को कहा? आखिर क्यों आपको अवनी दीदी से इतनी चिढ़ हो गई?
हम्म <laughs> इश्क मेरे बच्चे, इश्क। इस ishq mein marjawan, तू जो कहे वो कर जावा। नफरत परिवार से नहीं, अविनाश के बाप सुजीत रॉय से है। बरसों पुरानी नफरत। अवनी काम कर ही रही थी कि दरवाजे की घंटी बजती है और मौसी दरवाजा खोलती है तो अवनी के कानों में एक लड़की की आवाज आती है। मौसी, भाई घर पर है क्या? अवनी उत्सुकतावश झांक कर देखती है तो दरवाजे पर वह खड़ी उस महक को देखती है।
ये लड़की, ये तो वही है जिसने अर्नव पर हमला किया था। आखिर ये सब चल क्या रहा है? ये लड़की अर्नव को अपना भाई कह रही है तो फिर ये उस दिन अर्नव पर हमला क्यों कर रही थी? और अगर अर्नव की अगर कोई बहन है तो उसने कभी कुछ बताया क्यों नहीं? और महक घर के अंदर आती है और सीधे ही अर्नव के कमरे में चली जाती है। अवनी चुपके से दोनों की बात सुनने कमरे के पास जाती है।
मैंने तुझे कितनी बार कहा है, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। मैंने उस दिन भी कहा था तुझसे।
जब अर्नव जख्मी हालत में अपने पुराने घर के बिस्तर पर था, तब महक, जो उसकी बहन थी, उससे वहां मिलने आई थी। उसके हाथ में अभी भी वही चाकू था।
अब क्या करने आई हो तुम यहाँ पर छोटी? तुम कर चुकी हो जो तुम्हें करना था।
भैया I am sorry, मैं तो उस अवनी पर हमला करने वाली थी, तभी आप बीच में आ गए और मैं गलती से आप पर ही चाकू चलाने लगी।
मेरी बात सुन छोटी, भले ही अवनी हमारी दुश्मन है, मगर मैं उससे सच में प्यार करने लगा था और अवनी को चोट पहुंचाने का हक केवल मुझे है, सिर्फ मुझे।
आपका खेल मुझे समझ ही नहीं आता भैया, आप अवनी को चोट पहुंचाना चाह रहे हो या खुद चोट खा रहे हो?
यहां से चली जा महक, इससे पहले कि अवनी लौट कर आए।
तभी अवनी के आते ही महक वहां से भाग जाती है। पर मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ भैया, आप एक बार तो उससे मिल लो।
मैंने बोल दिया ना, बस एक बार कह दिया तो कह दिया। अब तुम्हें इस घर में रहना है तो मेरी बात माननी होगी।
ठीक है तो नहीं रहना यहाँ। आज अगर माँ होती तो वो मेरी बात जरूर सुनती।
पर मां नहीं है ना महक, और किसकी वजह से ये तुम जानती ही हो, वो संजना और अवनी की वजह से।
अवनी ये सुनकर चौंक जाती है। माँ और मेरी वजह से? आखिर अर्नव कौन सा राज दबाए बैठे हो तुम अपने सीने में? प्यार ने नहीं, नफरत ने तुम्हारे दिल में घर कर लिया है। महक वहां से चली जाती है। उसका पीछा करते हुए अवनी भी उसकी ओर जाने लगती है। कुछ देर बाद महक रुक जाती है और वहां खड़े अविनाश की ओर मुड़ती है। अविनाश को देखते ही अवनी चौंक जाती है। तो महक अविनाश की बात कर रही थी और मुझे लगा था कि वह मुझसे प्यार करता है।
क्या कहा तुम्हारे भाई ने महक?
भैया तो अपनी जिद छोड़ ही नहीं रहे हैं अविनाश, मगर मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती, मुझे अपने यहाँ ले जाओ।
तुम तो मेरे डैड को जानती हो ना महक, वो ऐसे कभी भी इस रिश्ते के लिए हाँ नहीं बोलेंगे।
अवनी कुछ समझ पाती कि तभी उसे एक आवाज सुनाई देती है। मैं बात करूंगी सुजीत से, तुम दोनों के लिए। अवनी अपनी माँ को वहां देख हैरान हो जाती है। वह देखती है कि वहां उसकी माँ अंजना अपने बेटे राज और उसकी गर्लफ्रेंड पायल के साथ आती है।
पायल, तुम अवनी के परिवार के साथ, मगर क्यों?
इसका जवाब तो आपको अंजना आंटी ही देंगी भैया।
मेरे कहने पर पायल तुम पर नजर रखती थी ताकि मैं जान सकूं कि आखिर उस घर में चल क्या रहा है। पायल और राज एक दूसरे से प्यार करते हैं, ठीक वैसे ही जैसे मैं भी किसी से प्यार करती थी। अच्छा होगा अगर तुम दो प्यार करने वालों को आपस में मिला दो तो। मैंने जो किया अपने प्यार के लिए किया भैया। पता नहीं अंजना आंटी की बातों में एक अलग सा सच है, मगर उन्होंने कभी हमसे वो सच कहा ही नहीं। महक और अविनाश एक दूसरे के चेहरे की ओर देखते हैं।
पर आखिर ये सब चल क्या रहा है? और अवनी, क्या अवनी भी इन सब में मिली हुई है?
सब बात कर ही रहे थे कि तभी दूर खड़ी अवनी को एक फोन आता है और प्लेन में बैठी अवनी खिड़की से बादलों की ऊंचाई देख रही थी। क्या जीने चली थी, क्या जिंदगी ने मुझे घुमाया है। प्यार करती थी अविनाश से और कमबख्त किस्मत ने मुझे अर्णव से मिलाया है। अरे हम तो पहले ही मरे हुए थे साहब, इश्क में धोखा देकर तुमने क्या खूब जनाजा निकलाया है। अवनी की नम आंखें बंद होती हैं तो वह खुद को एक सड़क के बीचों बीच पाती हैं। चारों ओर से गाड़ियां आ रही थी कि तभी उसे सड़क से एक और खड़ा अर्णव नजर आता है तो दूसरी ओर अविनाश खड़ा था। अवनी घबराई हुई दोनों की ओर हाथ फैलाई हुई थी। मेरा मन बहुत घबरा रहा है, मेरा हाथ थाम लो अविनाश, सुनो ना। मगर अविनाश अवनी की आवाज सुनकर मुंह फेर लेता है। तभी वह अर्णव को पुकारती है,
रुको अवनी, मैं आ रहा हूं तुम्हें बचाने।
और अर्णव जैसे ही सड़क पर आता है उसे एक गाड़ी जोर से टक्कर मारकर चली जाती है। अर्णव खून से लथपथ वहीं सड़क पर पड़ा था।
आह, तेरे लिए मैं मर जावा।
<laughs> Ishq Mein Marjawan, तू जो कहे मैं कर जावा, इस ishq mein marjawan. अवनी संभल पाती कि तभी अविनाश उसके करीब आता है और उसे कंधों से पकड़कर हंसता है।
हम्म, चलो तो फिर मर जाओ।
और अवनी को गाड़ी के आगे धकेल देता है और वह भी तड़प तड़प कर मरने लगती है।
मर जावा।
अवनी दम तोड़ देती है और तभी उसके प्लेन में आंख खुलती है। वह पसीने से लथपथ थी। ओह, ये सपना था। बताया था ना दोस्तों, कहानी में एक मौत होगी, शायद मेरी ही। <laughs> पर जब सारे खेल की डोर किसी और के हाथ में हो तो जीना मरना भी वही डिसाइड करता है। तो आज जा रही हूं मैं इस खेल की आखिरी बाजी खेलने। कुछ देर पहले अवनी के पास जो फोन आता है उस फोन पर कौन था? इस खेल को समझना चाहती हो तो तुम्हारे पास एक लिफाफा आएगा, उसमें प्लेन का टिकट है, उसे लो और मेरे पास आ जाओ। अवनी सामने खड़े अपने परिवार और सबको देख रही थी। फोन पर कौन था वह नहीं जानती थी।
अर्नव, इस नफरत के खेल में मेरे प्यार को जीतना ही होगा, हर हाल में जीतना ही होगा। प्लेन रुकता है और अवनी चली जाती है। अवनी किसी से मिलने गई थी। फोन पर क्या हुआ था ये बात भी एक राज ही थी। अगले दिन अवनी जब घर लौट आती है तो दरवाजे पर उसे मौसी मिलती है। और महारानी, हुआई पिकनिक पर? यहाँ तेरा घर परिवार है, ये तो तू भूल ही गई होगी ना? हाँ, भूल गई थी। सब भूल गए हो। क्या आपने याद रखा है कि मैं इस घर की नौकरानी नहीं बहू हूँ, अर्नव की बीवी? ओह, जुबान बड़ी चल रही है तेरी। चल अब फटाफट काम पर लग जा, घर में ढेर सारे मेहमान आए हुए हैं। और अवनी जैसे ही अंदर आके देखती है तो हैरान हो जाती है। वहां एक छत के नीचे अवनी का आज और बीता कल एक साथ खड़े थे। सामने अविनाश, उसकी गर्लफ्रेंड महक, राज और पायल और उसके माँ बाप अंजना और निरंजन खड़े थे। अवनी दूसरी ओर देखती है तो उस ओर अविनाश का बाप सुजीत रॉय और अर्नव खड़ा था। आप सब यहाँ?
अविनाश के डैड मेरी कंपनी में काम करते हैं अवनी। <laughs> कितनी अजीब बात है ना, जिस अमीर रईस अविनाश के साथ तुम शादी करना चाहती थी उसका परिवार तो खुद मेरा नौकर है।
अवनी ये सुनकर नजरें झुकाकर शर्मिंदा हो रही थी। मेरी बात तो सुनो अर्नव, एक बार।
अरे अभी फिल्म खत्म कहाँ हुई है बेबी, आगे तो सुनो। ये जो तुम्हारा भाई है ना, इससे प्यार हुआ अविनाश की बहन को, यानी अमीर बहन गरीब लड़के से शादी करेगी। अरे ये तो हमारे वाली कहानी का रिपीट टेलीकास्ट लग रहा है। <laughs>
अवनी अर्नव की ओर बढ़कर उसका चेहरा सहलाने लगती है। तभी अर्नव उसका हाथ झपटकर उसे अपने से चिपकाता है और अपनी सारी भड़ास निकालता है।
आज जानती हो तुम्हारा ये आशिक मेरे घर की चौखट पर क्यों आया? क्योंकि ये मेरी बहन का हाथ मुझसे मांगना चाहता है। बताओ, अब ये तो मुझसे गरीब है, ऊपर से मेरी पत्नी का आशिक भी है और मेरी माँ का कातिल भी। मेरी माँ तुम सबकी वजह से मरी है, इसलिए मुझे नफरत है तुम सबसे, नफरत।
ये क्या कह रहे हो तुम अर्नव?
चलो बीती बातों पर क्या बात करनी, अभी बस प्यार की बात करते हैं ना। <laughs> और रही बात इन प्रेमी जोड़ों को मिलाने की, <laughs> कहो तो मना कर दूं, कर दूं इन्हें जुदा? बोलो बोलो। <laughs> मुझे तो बड़ा ही मजा आ रहा है, जितना मैं तड़पा हूं ना उतना ही तुम तड़पोगी अवनी अर्नव सिंह।
अवनी कुछ बोलती कि तभी दरवाजे की घंटी बजती है। सब एक साथ दरवाजे की ओर देखते हैं। जाओ अर्नव, दरवाजे पर कुछ है तुम्हारे लिए। एक फिल्म तुमने मुझे दिखाई, एक फिल्म अब मैं तुम्हें दिखाऊंगी। जाओ। और अर्नव जैसे ही दरवाजा खोलता है वह अपने घुटने जमीन पर टिकाकर फूट फूट कर रो पड़ता है। दरवाजे पर अर्नव की मरी हुई मां जिंदा होकर खड़ी थी।
माँ, माँ, मैं तुझे देख रहा हूँ, मुझे थप्पड़ मार, सहला, पर विश्वास दिला कि तू ही है।
हाँ बेटा, ये तेरी माँ ही है, मैं ही हूँ। अर्नव अपनी माँ के सीने से लगकर फूट फूट कर रोता है। महक भी अपनी माँ से मिलती है।
पर माँ कहाँ थी तू इतने सालों से और मुझे कैसे ढूंढा? आज तक तू मेरे पास क्यों नहीं आई माँ? देख तेरे बेटे ने कितना बड़ा साम्राज्य बना लिया। मुझे तेरी बहुत कमी महसूस होती थी माँ।
बस बस, मैं आई नहीं लाई गई हूँ। और अर्णव की माँ सुलोचना अंजना की ओर देखती है। अंजना, अब समय आ गया है सबको खेल बताने का।
खेल? कौन सा खेल? अंजना, क्या तुम भी कुछ खेल रही थी जो मैं नहीं जानता?
<laughs> कुछ नहीं, पूरी कहानी मैंने ही लिखी थी अवनी के पापा। क्यों सुजीत, अब भी अनजान ही बने रहोगे? सुजीत अंजना की बात सुनकर नजरें चुरा लेता है।
ओह गॉड, बच्चों की इस लड़ाई के मास्टरमाइंड तो खुद हमारे पेरेंट्स हैं अवनी।
तुम सही कह रही हो अविनाश। और अविनाश अर्णव और अवनी सुजीत की ओर बढ़ते हैं।
बताता हूँ बताता हूँ। मैं अंजना से प्यार करता था, बहुत प्यार। मेरे पिताजी अर्णव के नाना की कंपनी में काम करते हैं, मगर मेरे सपने हमेशा से ही बहुत सारे पैसे कमाने के थे। जब मैंने अंजना से शादी करने का फैसला किया तो उसी रोज मुझे अर्णव के नाना के यहाँ बुलाया गया। वहां मैंने पहली बार अर्णव की माँ को देखा, ऊपर से इतनी बड़ी प्रॉपर्टी की मालकिन। ये देख मेरे मन में लालच आया और मैंने उनसे सुलोचना का हाथ मांग लिया। और जिस दिन अंजना और मेरी शादी थी उस दिन मैं वहां गया ही नहीं।
नहीं आया ना वो, मेरी गरीबी के आगे आज मेरा प्यार हार गया ना भगवान, हार गया।
मगर सुलोचना के साथ शादी से पहले ही अंजना ने सुलोचना को सारा सच बता दिया और उसने शादी करने से मना कर दिया और अर्णव के बाबा से शादी कर ली। मगर मैं कहाँ चुप बैठने वाला था।
और फिर इस सालिम सुजीत ने मेरे परिवार को चोट पहुंचाना शुरू कर दी। ऐसे में अंजना ने मेरी बहुत मदद की थी और मुझे इसकी नजरों से दूर भेज दिया। तू जो आज तक सोचता आया है कि अंजना के परिवार ने मुझे मारा है वो गलत है मेरे बच्चे। अंजना ने तो मुझे बचाया था। हाँ अर्णव बेटा और पायल बेटी, इसीलिए मैं ये सब खेल तेरे परिवार के साथ खेल रही थी ताकि सुजीत और उसकी औलादों को पता तो लगे कि प्यार कर रहे तो अपनी दौलत की पोटली को दरिया में डुबा देना ही बेहतर है। अरे हैसियत तो अच्छे अच्छे महाराजाओं की नहीं बची। घिन आती है मुझे सुजीत तुझ पर कि मैंने कभी तुझे अपना दिल दिया था। मेरे लिए निरंजन ही मेरा बेस्ट चुनाव है।
डैड, अब मैं समझा मुझमें इतने गंदे संस्कार क्यों हैं। छी, अमीरी गरीबी के इस खेल को खेलकर आपने हम सबकी जिंदगी नरक कर दी। I am sorry Avani, मुझे माफ कर दो।
अवनी बेटा, मैंने और तेरी माँ ने इस खेल में तुझी को मोहरा बना दिया। हमें माफ करना, माफ करना बेटा। ये सुन अवनी जोर से हंसने लगती है। उसे हंसता देख सब चौंक जाते हैं।
चौंक गए ना? कहा था हर गेम चेंजर के पीछे भी एक मास्टरमाइंड होता है। आपको क्या लगा अर्णव की जिंदगी में आपने मुझे भेजा था? नहीं, मैंने अर्णव को चुना था। तुम्हें क्या लगा था अर्णव कि कोई लड़का मुझे इतना चाहेगा और मैं बस उसकी गरीबी ही देखूंगी? नहीं पागल नहीं। जब भी अर्णव मुझे स्टॉक करता था, मेरा पीछा करता था, तब मैं बहुत अच्छा महसूस करती थी। मगर लड़की होना तो थोड़ा भाव खाना तो बनता है डियर हस्बैंड। मैंने ही अर्णव की गरीबी को चुना था। और इस खेल में बाजी कुछ ऐसी घूमेगी मैं नहीं जानती थी। जब मैंने अर्णव की माँ की तस्वीर देखी तो मैं जान गई थी कि वो कौन है। ये तो सुलोचना आंटी है, माँ की दोस्त, पर ये तो जिंदा है ना। आखिर इस गुत्थी को मैं सुलझाकर ही रहूंगी। और फिर अवनी ने सारा खेल अपने इशारों पर चलाना शुरू किया। अर्णव के साथ मेरी शादी कोई जबरदस्ती नहीं थी। उन गुंडों को मैंने ही कहा था। घरों में नौकरानी बनकर काम करना मेरे प्यार की अग्नि परीक्षा थी, ताकि अर्णव मेरे अंदर का प्यार देख सके। मैंने ही मेरे माँ बाप को खुद से दूर किया ताकि मैं और अर्णव अकेले ही जीवन की इस आग में जलकर तपे। सारे पासे मेरे और चालें मेरी ही थी। <laughs> और आप सब सोच रहे थे कि कहानी आप लिख रहे हैं। बोला था ना दोस्तों, इस इश्क में मौत तो तय है, अब वो पहले वाली अवनी की ही क्यों ना हो चाहे। <laughs> सब हैरान थे अवनी को ऐसा देख। सुजीत सबसे माफी मांगकर राज और पायल के रिश्ते को हाँ करता है और वहीं महक और अविनाश भी एक हो जाते हैं। अर्णव अवनी का प्यार देख उसे सीने से लगाता है।
मुझे माफ कर दो, मैं नफरत में अंधा होकर कुछ नहीं देख सका।
तेरे इस मुखड़े पर मैं मर जावां। हम्म, I love you. Arnav Avani को सीने से लगाता है और सब मिलकर अविनाश, महक और राज पायल की शादी करा देते हैं। इसी तरह नफरत की आग में जल रही कहानी प्यार की छांव तले खत्म हो जाती है। ऐसे ही दिलचस्प मनोरंजन से भरी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल love City को देखना ना भूलें और सुनो, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.